ये अंजना अंजना जी
ये होम मिनिस्ट्री ने सुप्रीम कोर्ट में कहा है कि आपने जैसे ही आपको पावर्स मिले सबसे पहले शराब घोटाले की फाइलें और फिर मुख्यमंत्री के घर के जो निर्माण में खर्च हुआ था वो फाइलें मंगवाई।
अंजना जी अंजना जी अंजना जी, भाजपाई कट्टर झूठे हैं, इसलिए मैं कहता हूं भारतीय झूठा पार्टी, ये नंबर एक के झूठे, इतना तगड़ा प्रोपेगेंडा फैला देंगे, झूठे लोग हैं ये, नंबर एक के झूठे।
निकलवाई कि नहीं? ऑन रिकॉर्ड कह दीजिए। नहीं निकलवाई।
दूसरी बात, अभी इन्होंने कानून गिना दिए, इन्होंने अंबेडकर साहब गिनवा दिए, नेहरू साहब गिनवा दिए, लेकिन इन्होंने मैनिफेस्टो नहीं बताया अपना।
हाँ।
मैं वही बता रहा हूं आपको, इनका मैनिफेस्टो देखिए, ये देखिए, full state of Delhi, Delhi police under state government, कमल खिलेगा, कमल तो खिला नहीं। उसके बाद भी दर्द यह है कि कमल नहीं खिल रहा दिल्ली के अंदर, और कमल नहीं, हाँ झाड़ू चल रही है, कमल नहीं खिलेगा।
झाड़ू चल गया,
और मैं फिर कह रहा हूं आने वाले समय में कमल नहीं खिलेगा, जितने ये इस तरह से करेंगे उतने देश के लोग दिख। दूसरी बात इन्होंने अंबेडकर जी की कही, मैं अब दिखा रहा हूं इनको, साहिब सिंह वर्मा दिल्ली के मुख्यमंत्री, उनका वक्तव्य निकाल के लेके आया हूं, इनको पढ़ाने के लिए बहुत कागज लेके आते हैं। ये 26 अगस्त उन्नीस सौ सत्तानवे का है।
फावड़ा चलाने वाला है,
उन्होंने क्या कहा, मैं इस मौके पर केवल उन बातों की चर्चा करना चाहता हूं, इसके बारे में कुछ मान्य सदस्यों ने अपनी बात कही थी।
फावड़ा।
ये क्या कह रहे हैं, दिल्ली की सरकार के पास कितनी सीमित शक्तियां हैं, दिल्ली सरकार के पास शक्तियां बहुत सीमित हैं, और जो शक्तियां हमारे पास हैं उनको भी ट्रांजेक्शन ऑफ बिजनेस रूल से खत्म करने का प्रयास किया गया है। वो ये कह रहे हैं, मैं नहीं कह रहा ये बात, वो चाहते थे कि दिल्ली को उसके अधिकार मिले। अटल बिहारी वाजपेयी जी हमेशा इसकी पैरवी करते रहे, ये अटल बिहारी वाजपेयी जी के खिलाफ जाएंगे, लेकिन नहीं, आज तो तानाशाह गद्दी बैठा हुआ है। वो तानाशाह चाहता है कि अगर कोई भी एजुकेशन पे काम करेगा, कोई भी हेल्थ पे काम करेगा, ये गुजरात के बिजली के बिल कम नहीं कर सकते, इसलिए दिल्ली में ऐसी सरकार अपने राज्य में दोबारा ऐसा करेंगे कि दिल्ली में बिजली के बिल बढ़ जाए, दिल्ली के स्कूल खराब हो जाए। अरे बराबरी कीजिए, काम में बराबरी कीजिए, अच्छे स्कूल बनाइए, अस्पताल बनाइए, युवाओं को रोजगार दीजिए, देश में महंगाई बढ़ रही है। लेकिन मैं फिर कहता हूं जब चैनल पे कि मोदी सरकार को यह उठाया गया कदम दिल्ली के लोग कभी इसको बर्दाश्त नहीं करेंगे।
फाइलें निकाली कि नहीं निकाली?
और निश्चित है जी, नहीं क्यों निकालेंगे फाइलें अंजना जी, फाइलें क्यों निकालेंगी सरकार?
फाइलें निकाली कि नहीं निकाली? है?
फाइलें निकालने का काम इनका है, ये फाइलें निकालते हैं, ये अडानी की फाइल निकालते हैं।
नहीं, पक्का।
सुनिए, देश के प्रधानमंत्री, देश के प्रधानमंत्री अडानी को कॉन्ट्रैक्ट दिलाने के कहां जाते हैं?
मैं ये सवाल मैं जब भी किसी आम आदमी पार्टी के नेता से पूछती हूं तो वो कहता है ये झूठे हैं, वो झूठे, लेकिन ये नहीं कहता कि मैंने फाइलें नहीं निकाली।
श्रीलंका जाते हैं, बांग्लादेश जाते हैं। नहीं निकालना, कह रहा हूं, सबूत दे दे, निकालिए तो सबूत देना।
नहीं निकाली, नहीं नहीं।
ईडी सीबीआई क्या कर रही है इनकी, बताइए क्या किया उसने? कोई सबूत लेके आ पाए? नहीं। ईडी आ गई, सीबीआई आ गई, कुछ नहीं हुआ। तो अब क्या आया? अब ऑर्डिनेंस आ गया, ऑर्डिनेंस के बाद बिल पास कर रहे हैं, लेकिन दिल्ली की जनता और देश के लोग सब देख रहे हैं, मोदी जी का चेहरा स्पष्ट है।
आलोक जी, आपका जमीर नहीं मान रहा केजरीवाल जी को डिफेंड करने में, तभी आप मुस्कुरा रहे हैं।
देखिए, मुझे लगता है नहीं नहीं, मैं मुस्कुरा मैं मुस्कुरा इसलिए रहा हूं कि आज पूरा देश पंडित नेहरू को नमन कर रहा है और मैं भी सर झुकाकर पंडित नेहरू को नमन करना चाहूंगा कि वो एक ऐसी शख्सियत थे जिन्होंने देश में 200 साल बाद क्या होगा उसके बारे में सोचकर कदम उठाए।
जब जब वो गिर रहे हैं आप मुस्कुरा रहे हैं।
आईआईटी, आईआईएम, इसरो से लेकर तमाम संस्थाएं और तमाम संविधान की चीजें वो देकर गए जिसके ऊपर आज भी प्रासंगिकता के साथ हम चर्चा करते हैं।
आज विषय यह है कि हमने जब सम, पार्लियामेंट के अंदर कहा कि राज्यसभा में 267 के तहत चर्चा कराइए, 267 में तो नो कॉन्फिडेंस मोशन भी नहीं था और ना राज्यसभा के अंदर सरकार गिराने की या किसी तरह की कोई वोटिंग की कोई इस तरह की चीज हो सकती थी, लेकिन उसके बावजूद इस सरकार ने संसद का और टैक्स पेयर्स का सैकड़ों करोड़ रुपया बर्बाद किया। अब बात आती है जो ऑर्डिनेंस और जिसके ऊपर आज हम विशेष तौर पर चर्चा कर रहे हैं, जिसको कल राज्यसभा के अंदर पेश किया जाएगा।
कोई सवाल पूछेगा तो आ जाइए।
अगर आपको इतना ही अच्छा लग रहा था बिल और ये पावर्स इतनी अच्छी लग रही थी, तो मोदी सरकार 9 साल से पकौड़े तल रही थी, पहले क्यों नहीं ले आए इनको? सारी चीजों को बदल देते पहले। और अगर अभी भी था तो ऐसी क्या अर्जेंसी थी कि ऑर्डिनेंस से आप लेकर आए? इतना लंबा सेशन था, आप बिल लेकर आ जाते, आप बिल पर चर्चा कराते lok sabha राज्यसभा में। और एक गृह मंत्री महोदय ने एक और कंफ्यूजिंग स्टेटमेंट दिया पूरे देश को भ्रम फैलाने के लिए, पूर्ण राज्य का दर्जा। इस बिल में पूर्ण राज्य का दर्जे की कहीं पर जिक्र नहीं है, इसमें केवल अधिकारियों के ट्रांसफर पोस्टिंग की एक पावर की बात है। पूर्ण राज्य के दर्जे में दो चीजें मेन रहती हैं, लैंड और लॉ एंड ऑर्डर, पुलिस और जमीन। वो तो इसमें कहीं पर बिल पर है नहीं, लेकिन फिर भी उसके बावजूद क्योंकि देश के गृह मंत्री ना मणिपुर पर जवाब दे सकते हैं, दिल्ली पुलिस उनके अंडर आती है, एक दिन में छह रेप दिल्ली के अंदर होते हैं ऑन एन एवरेज, उसके ऊपर चर्चा नहीं करेंगे। दूसरी भ्रामक चीजें बोलेंगे। देश के गृह मंत्री कहते हैं साहब 12 लाख करोड़ का गबन हो गया, घोटाला हो गया। अरे भाई आपकी सरकार क्या वो गैस से नाली से गैस निकाल कर नाले से और पकौड़े बना रही थी? 12 साल हो गए, 12 लाख करोड़ का घोटाला था, 9 साल हो गए, तो 9 लोगों को तो जेल में डाल देते। लेकिन भ्रम फैलाना, डेविएट करना, भ्रामक चीजें फैलाना, छोटी सी बात थी पावर्स के ऊपर। अगर ट्रांसफर पोस्टिंग की पावर चुनी हुई सरकार के पास रहे तो क्या आपत्ति थी? विवाद हुए इस पर और पिछले 10 साल में दिल्ली ने भुगता, दिल्ली की जनता ने भुगता कि किस तरह से BJP और आम आदमी पार्टी के बीच में टकराहट रही। और हमने कहा हमेशा कि टकराहट नहीं होनी चाहिए।
ठीक है,
टकराहट अगर रुकती है किसी चीज से तो स्वाभाविक है।
देखिए अंजना जी,
और एक बात ध्यान रखिए, उन्नीस सौ अट्ठानवे से लेकर 2014 तक हम हर इनके हर मैनिफेस्टो में कि पूर्ण राज्य का दर्जा देंगे।
अब काफी लंबा हो गया, वन वर्सेस टू भी है। चलिए मैं
ठीक है, अब आप जवाब दीजिए। दो प्रश्न है, प्रश्न सुनिए, उसके बाद आप लोग आइएगा अपने सवाल पूछेगा।
पर वन वर्सेस टू है, मुझे मौका दे दीजिएगा।
नहीं, पहले पहले प्रश्न तो सुनिए, मौका पूरा दूँगी। आपको दिल्ली के अधिकारियों की ट्रांसफर पोस्टिंग का अधिकार क्यों चाहिए?
हम्म पहले तो हाँ।
दूसरा, भ्रष्टाचारी हैं, झगड़ालू हैं, ये गृह मंत्री साहब ने lok sabha में आरोप लगाया। कौन से मामले में कन्विक्शन हो गया है आम आदमी पार्टी के भ्रष्टाचार के?
हाँ अब मैं बताता हूँ, आपके दूसरे सवाल से शुरू करता हूँ। भाई, जब केंद्र में कांग्रेस की सरकार थी और कांग्रेस ने मिलकर इनके साथ सरकार दिल्ली में बनाई और इन्हीं का अपॉइंटेड गवर्नर कौन था? नजीब जंग। उनको रोज गाली गलौज करने का काम कौन करता था? अरविंद केजरीवाल। ये झगड़ालू नहीं है, जिनके साथ मिलकर सरकार पहली बनाई उन्हीं के नियुक्त किए गए गवर्नर से झगड़ा करते थे। अब बताइए, दूसरी बात, मैंने नेहरू जी को कोई महिमा मंडन नहीं किया। बंद घड़ी भी दो बार समय सही बताती है, बंद भी होती है ना घड़ी तो वो सही समय बताएगी दो बार, छह बजे का समय बताएगी। तो इसीलिए नेहरू जी ने भी बंद घड़ी भी सही समय बता रही थी उस समय पर भी कि दिल्ली को इस प्रकार की व्यवस्था में रखना है। मैं तो इनसे पूछना चाहता हूं कि क्या नेहरू जी को कूड़े के डब्बे में उनकी विचारधाराओं को फेंक दिया है क्या आज कांग्रेस पार्टी ने? तीसरी बात, देखिए मैं ऐसी बातें करना नहीं चाहता पर बहुत मुझे पिन करते तब बोलना पड़ता है। यही थे आलोक जी, ये आलोक जी थे, ये ऐसे पोस्टर लगा लगा, क्यों दिल्ली कांग्रेस से ये पोस्टर लगाते थे मनीष सिसोदिया भ्रष्ट है, अब तो ये स्पष्ट है। इनकी साथी प्रवक्ता ने तो प्रेस कॉन्फ्रेंस की और मान्यवर यहां पर ये खड़े होकर कह रहे हैं कि ईडी सीबीआई गलत कार्रवाई करती है, और उन्होंने कहा ईडी ने बिल्कुल सही कहा।
मैं उत्तर दूंगा, मैं उत्तर दूंगा इसका,
आप बता दीजिए कि ये इनके मनीष सिसोदिया भ्रष्ट है या अब स्पष्ट है कि आपने अपना पाला बदल दिया है,
anjana ji
मैं उत्तर, मैं छोटा सा उत्तर दे देता हूं, मैं छोटा सा उत्तर दे
बता दीजिए। आखिरी बात, नहीं आखिरी बात, आखिरी
कौन भ्रष्ट
देता हूं।
बात भाई, आखिरी बात, आखिरी बात,
कौन स्पष्ट?
देखिए, देखिए, मैंने अभी शुरुआत के वक्तव्य
एक सेकंड, नहीं, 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 मेरी बात पूरी नहीं हुई, मेरी बात चल रही
अच्छा
में कहा,
थी।
पूरा कर लेने दीजिए, क्योंकि दो लोग हैं वो जवाब दे रहे हैं।
जहां तक, जहां तक इन्होंने कहा हमने शानदार काम किया, वैसे तो स्कूल की फाइल, हेल्थ की फाइल नहीं मंगवाई, मंगवाई तो विजिलेंस की फाइल मंगवाई, शानदार काम किया है। यह है स्कूल की मंत्री,
जो दिल्ली में शिक्षा क्रांति अरविंद केजरीवाल जी के नेतृत्व में आई है, आज उसका नतीजा है कि दिल्ली के प्राइवेट स्कूलों ने सरकारी स्कूलों को पीछे छोड़ दिया है।
सुनिए, प्राइवेट स्कूलों ने सरकारी स्कूलों को छोड़ दिया है पीछे, यह क्रांति है। अब यह भ्रांति फैलाने के लिए, अपने बयान को सही साबित करने के लिए मेरे अनवेरीफाइड एडिटेड सारे बयान चलाएंगे, परंतु बता दीजिए आप ही की मंत्री कह रही हैं स्कूल ड्रॉप आउट रेट क्यों बढ़ गया है, क्यों पास परसेंटेज रेट जो है वो कम होता जा रहा है। अरे स्कूल के विषय में किस प्रकार से 500 स्कूल बनाने का वादा था, हजारों ठेके खोल दिए इन्होंने, स्कूल तो खोले नहीं।
मुझे मुझे अगर ये स्लीप ऑफ टंग की बात करेंगे तो मुझे प्रधानमंत्री वीडियो निकालने पड़ जाएंगे।
तो मुझे लगता है कि आज ये सारी चीजें छोड़ देनी चाहिए।
anjana जी,
दरअसल इनका प्रॉब्लम सिर्फ इतना है कि ये चाह रहे थे सुपर राज्य। अब बताइए कि सीए का कानून, इसको केवल पार्लियामेंट ही पारित कर सकती है। यह पहली ऐसी सरकार थी जिसने असेंबली में सीए कानून के खिलाफ रेजोल्यूशन पारित कर दिया। क्या ऐसा हो सकता है? तो संविधान का पालन कौन नहीं करता है, कौन नहीं करता है। और देखिए, नेहरू जी के पास हम नहीं गए हैं, परंतु हां, अन्ना के शिष्य आज लालू जी और सोनिया गांधी जिनको जेल में डालने की बात करते थे, वो बात।
अरे आडवाणी जी कहाँ है बताइए।